यह गैस स्वागत है आप सभी का हमारे आपकी चनल पर एटमिक्स में तो गैस अगर आपको आपके पस कोई भी बजट का कोई प्रॉब्लम नहीं आता पैसो कोई प्रॉब्लम नहीं आपका अच्छा कासा बिजनस है घर काफी जदा बड़ा है आपकी फैमिली बिजनस भी आज कि इस वीडियो में लेकर आया हूँ तो गैस वह डॉग है अलसकन मैलम्यूट यह डॉग बिट काफी अच्छा है तगड़ा भी है और दिखने में काफी ज़्यादा खूब सरत है बट इनको रखने के लिए इनके केर करने के लिए आपको बहुत ज्यादा पैसे के जर जरू से किया करें और जिन लोगों ने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरू किजेगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो आपको बता दू एलसकन मैलम्यूट यह काफी ज़दा पुराने डॉग बिट है एक हजार साल से पुराने डॉग ब बात करें तो काफी तकड़े और श्ट्रॉंग टाइप के डॉग बिट आपको देखने को मिलेंगे यह खास करके थंडी जगा पर रहना पसंद करते हैं अगर आपके यहां पर थंडी जगा है या फिर आप बरफाले एरिया में रहते हो यहां पर जहां पर काफी ज़दा ह डिस स्टेशन ऒर घर होते काफИ जदे धंडी होती वह पर यह पे यह रहना काफी जदा पसंद है अगर आपका वहां पर थंड काफी जदा बढ़धी रहती है कभी कम होती है कभी आप होती है तो ऐसी जगा पर यह डॉग काफी अच्च्य से सर्पाईव कर लेते उनको वह प्रॉपर तरीकी से इसके एक्सरसाइज और डैली exercise वर ट्रेनिंग आपको सब्सक्राइब जरूत होता है अगर आप इस इनके पीछ psychoี हो जो इनको को अच्छी से ट्रेन करता हो अच्छी से उनको सुबस शाम वॉकिंग पे ले जाता है प्रॉपर तरीके से इनकी बॉड़ी को एनर्जी से भरा हुआ बनाता है तो यह डॉप उनके लिए काफी अच्छा रहेगा क्योंकि इनके पीछे टाइम भी आपको बहुत कुछ देना खचte क़ए तो आपको पता होगे होता है इसका इसका प्राइज से स्टार्ट होके 2 लाघ तक भी जा सकता है कि अगर आपके पास अजसे काशन झाल कि आपके पिछे नहीं तो आप के लिए काफी अच्छा रहेगा क्यूंकि काफी ज़्यादा कॉस्टली है और कोई यह रेर केस में डॉट मिलते हैं अगर इंडिया में आप सब जगा पूछने जाओगों तो आपको सब जगा डॉट नहीं मिलेगे कहीं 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 यहां पर इनकी डॉट की को मिलेंगे इНकी अब लाइश्वेंट करें नहीं जूंटा है अगर जा NICK मैं बढ़ सकती है इनकी खाने के उप़र उपर उनके खाने के उपर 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 आपको बहुत को ध्यान देना पड़ सकता है बागी बात करें तो ये काफी ज़्यादा family dog beed है काफी अच्छे से रहे लेती है अच्छे से survive कर सकती है इन dog beed को ज़्यादा बार करना पसंद नहीं है बट काफी ज़्यादा energy से भरे होते हैं अगर जैसे आप इनो वॉक के लिए ले जाते हो या फिर बाहर घूमाने ले जाते हो, तब यह dog bit काफी जदा energy से भरे होते हैं, इनको खेलना पाफी जदा पसंद है, खास करके बाहर जाके ball खेलना या फिर मस्ती करना, यह dog bit उनके लिए हमेशार तयार रहते हैं, और guys बहु और उनका रहना पूरा अलग है और साइबरिन हस्की का रहना काफी ज़्यादा अलग होता है साइबरिन हस्की आराम से आपने अभी सीटी में भी रह लेते हैं बड़ उनको थोड़ा टेमपरिजर का आपको देखना पड़ता है बस ये डॉक पीट की पीछे आपको बहुत ज जानका रही है तो ऐसे लोग इन डॉक बीट के साथ जा सकते हैं और यह डॉक बीट को कभी भी आप अके लिए घर पे माच छोड़ी है क्योंकि काफी ज़्यादा सेतान है यह फी तोड़ फोड़ करते मस्ती करते और किसी और डॉक के साथ भी इसको एड्रस करने में काफी ज़्यादा टाइम लग सकता है इसलिए उस बात का भी आपको ध्यान रखना है और मैं आपको बता दू काफी ज़्यादा हंटिंग करते इसलिए आपको ऐसा नहीं कि आप इसको बच्चों के साथ आराम से छोड़ सकते कभी कभी एग्रेशन के साथ भी उनके साथ जा सकते तो इसलिए आप अगर लेते हो तो आप एक तो स्मॉल साइज का पपी लीजेगा और अपने हिसाब से उसको डालेगा कैसे उसको सोचलाइस करना है कैसे उसको ट्रेन करना है क्योंकि डॉग बिट काफी ज़्यादा हैवी भी हो जाते है तो जैसे आप बाहर वाक पे ले ल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरू करना आप मुझे इस्टा पर फॉलो कर सकते लिंक में डिस्क्रिप्शन में दीए तो गैस मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू फूर वाचिंग